हेलो फ्रेंड्स स्टूडेंट, आज आपके सामने बायोलॉजी का ये चैप्टर वन या चैप्टर टू जिसके पुस्तक में जो भी पार्ट हो इससे हमें नहीं मतलब, हमें मतलब है जीवों में जनन। जीवों में जनन कैसे होता है इस पार्ट से, चैप्टर से जो भी हमारे क्वेश्चंस आने वाले हैं कुछ इस टाइप के क्वेश्चन आप learn कर लीजिएगा, ठीक है। तो आपका ये आपका पीडीएफ, ये आपका पूरा पूरा मैटर, ये आपका सेल्फ study डॉट कॉम को ये क्रेडिट होता है। हम यहाँ पर आपको समझाने वाले हैं, इसलिए ये पूरा क्रेडिट इसे सेल्फ study पर जाता है, ठीक है। देखिए यहाँ पर क्या है, जीवों में जनन पर क्या बताया जा रहा है कि इसमें जो पॉइंट्स हैं इसको आप पढ़ते रहिएगा, ढंग से समझेंगे, अच्छी तरीके से समझेंगे पूरा। यही क्वेश्चन आप देख लीजिएगा इस पार्ट से, बस आप पूरा इसका आप स्क्रीनशॉट लेकर के नोट्स तैयार कर लीजिएगा। देखिए क्या है, सबसे पहले कि जीवन अवधि जो होती है, जीवन अवधि क्या, जीवन अवधि यानी लाइफ पीरियड, मतलब किसी भी जीव, जो किसी भी जीव का उसके जन्म से लेकर उसकी प्राकृतिक मृत्यु तक का जो समय होता है उसे जीवन काल या जीवन अवधि कहा जाता है। मतलब जीवन की अवधि या जीवन काल क्या कहते हैं, जब भी कोई भी जीव पैदा होता है, जन्म जब होता है, उससे उसकी मृत्यु तक का जो टाइम होता है वही उसका जीवन अवधि होती है या जीवन काल कहलाता है। यानी कि प्रत्येक जीव, जो प्रत्येक जीव का जीवन काल अलग-अलग होता है। जैसे मनुष्य एक जीव है, इसका जीवन काल सत्तर से पचहत्तर वर्ष माना गया है। मनुष्य जो है एक जीव है, और इसी तरीके के बहुत सारे जीव हैं जो आप समझ सकते हैं। इनका जो जीवन काल होता है सत्तर से लेकर पचहत्तर वर्ष या जो भी है, यही इनका जीवन काल होता है। ओके, बात समझ गए जीवन अवधि किसे कहते हैं। उसके बाद है कि कुछ जीवों में जीवन काल निम्न है, मतलब कुछ जंतुओं का हमारा जो जीवन काल होता है वो कुछ इस प्रकार से है, जो कि आपके सामने यहाँ पर अभी आपको देखने को मिल जाएगा। तो ये इस तरीके से देख लीजिएगा। तो सबसे पहला है आपका यहाँ पर जीव, इधर हाथी है, क्या है हाथी। हाथी का जो आपका जीवन काल होता है वो पैंसठ से लेकर के सत्तर वर्ष तक होता है। कहाँ आपको इसका जो जीवन काल होता है, मतलब ये हाथी जो है पैंसठ से सत्तर वर्ष तक जीवित रहता है। और जो कुत्ता होता है वो बीस से लेकर के पच्चीस वर्ष तक जीवित रहता है। देखिए बीच में वो उसकी मृत्यु हो जाए वो अलग बात है, वो आकस्मिक मृत्यु हो जाती है, लेकिन अगर वो कोई बीमारी ना हो, कोई प्रकार का कोई परेशानी ना हो, तो वो उसका जीवन काल इतना हो सकता है। तितली जो होती है वो तितली आपका उसका एक से दो वर्ष तक तितली जीती है। समझिए तितली जो होती है वो एक से दो वर्ष तक जीवित। गाय जो होती है बीस से पच्चीस वर्ष तक वो जीवन काल उसका होता है। और घोड़ा जो होता है पचास से लेकर के साठ वर्ष तक होता है। कछुआ जो होता है वो सौ से लेकर के डेढ़ सौ वर्ष तक होता है। और जो कौवा होता है वो पंद्रह वर्ष तक होता है। सोचिए इतने सालों तक ये सब जीते हैं, तो इनका यही जीवन काल है, यही क्या है इनका जीवन काल है। उसके बाद चलते हैं हमारा यहाँ पर कुछ पौधों में जीवन काल जो होता है, तो पौधों का जीवन काल कुछ इस तरीके से है जिसको आप देख रहे होंगे। तो पौधों का जीवन काल कुछ इस तरीके से है, जो कि गुलाब का हो गया। गुलाब का जीवन काल जो होता है पाँच से सात वर्ष तक होता है। एक गुलाब का जो जीवन काल होता है वो पाँच से लेकर के सात वर्ष तक होता है। उसके बाद केला का जीवन काल जो होता है पच्चीस वर्षों तक होता है। धान का जो जीवन काल होता है वो तीन से चार महीने तक होता है। और बरगद का जो जीवन काल होता है दो सौ वर्ष तक, पीपल का इसी तरीके से पंद्रह सौ वर्ष, आम का सौ वर्ष, जामुन का साठ वर्ष, इस तरीके से इन सब का जीवन काल पौधों में होता है। अब बात आती है कि ये पौधे जो होते हैं इनका जनन कैसे होता है। ये पौधे हो, जीव जंतु, जनन की बात होने चल रही है। किसकी बात होने चल रही है? जनन की बात होने चल रही है। तो जनन कुछ इस तरीके से यहाँ पर प्रेजेंट किया जा रहा है। तो जनन से बात समझते हैं। जनन को इंग्लिश में बोलते हैं रिप्रोडक्शन। रिप्रोडक्शन सिस्टम मतलब हमारा कैसा होता है, तो जनन द्वारा कोई जीवधारी, वनस्पति या प्राणी अपने ही सदृश किसी दूसरे जीव को जन्म देकर अपनी जात की वृद्धि करता है। जन्म देने की इस क्रिया को जनन कहते हैं। सीधे शब्दों में बोला जाए, अपने ही समान जीव उत्पन्न करने की जो क्षमता होती है वही जनन कहलाती है। अपने ही समान कोई भी जीव जंतु हो, कोई प्राणी हो, कोई वनस्पति हो, अपने ही सदृश अपने ही समान का जो दूसरा जीव जन्म देता है वही जो जात की उसकी वृद्धि होती है वो एक जनन होती है। वो क्रिया जो होती है उसके बीच में वो क्या होती है, जनन होती है, याद रखना। उसके बाद जनन का अर्थ क्या होता है कि अपने समान संतान उत्पन्न करना, अपने समान जो संतान उत्पन्न करना, यही होता है जनन। जनन का उद्देश्य क्या है, यानी पर्पज ऑफ रिप्रोडक्शन। रिप्रोडक्शन का जो पर्पज होता है वो कुछ इस तरीके से है जीवन में। जनन जीवों में एक प्रमुख जैविक क्रिया, इसके निम्न लिखित मतलब कुछ प्रकार के उद्देश्य होते हैं। मतलब हमारे जनन का उद्देश्य क्या होता है, आखिर इसका उद्देश्य क्या है, जनन क्यों जरूरी है भाई, जनन क्यों जरूरी है, आप खुद समझ सकते हैं। जनन इसलिए जरूरी है क्योंकि हमें नए जीव को उत्पन्न करना है और नए जीव उत्पन्न नहीं होंगे तो संतति बढ़ेगी नहीं। तो जीवन के लिए जनन आवश्यक है, इसलिए यहाँ पर सारी चीज़ें आपको आती रहेंगी, देखते रहिएगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए ये हो गया। इसमें क्या लिखा हुआ है कि आपका जो जनन के माध्यम से ही जाति की निरंतरता सदैव बनी रहती है। निरंतरता मतलब समझ सकते हैं, मतलब आपका अगर बंदर है तो बंदर जनन की क्रिया होगी तो फिर से बंदर पैदा होगा, फिर से बंदर, फिर से बंदर, बंदर, मतलब आ, इस तरीके से उसका प्रजाति खत्म नहीं होगा। तो ये निरंतरता बनी रहती है, सदैव चलती रहती है ऐसे, इसलिए ये जरूरी है। और जीव उत्पन्न, जीव जो है जनन करते हैं, अपने समान उत्पन्न करते हैं संतान, और जिसकी उसकी संख्या में वृद्धि होती है, वृद्धि भी होती है। अगर एक मान लीजिए कोई जीव है वो अभी है और उसके दो बच्चे हो गए तो दो हो गए, उसके बाद उन दोनों के एक एक दो दो हो गए तो चार हो गए, तो संतान की तो उत्पत्ति होगी ही, साथ ही साथ उसकी वृद्धि भी होगी, संख्या में क्या होगी, वृद्धि होगी। जनन विभिन्नताएं उत्पन्न होती हैं और विभिन्नताओं से विकास होता है। जो जनन क्रिया होती है, जनन से हमारा कोई नया प्रजाति उत्पन्न होगा, उसमें ऐसा कुछ ऐसी चीजें होंगी जो डेवलप रहेगा हमारे उस पूर्वज पूर्वज से थोड़ा हट करके उसमें रहेंगी चीजें, मतलब उसमें अंग का थोड़ा सा एक्स्ट्रा होना, उसका रंग रूप चेंज होना, उसका आकार चेंज होना, तो कुछ इस तरीके से चेंजिंग जो होगा उससे क्या पता चलेगा कि विभिन्नताओं में विकास होगा, विभिन्नता भी बदल हो जाएगी। तो ये भी उद्देश्य होता है उसका। जनन के द्वारा ही किसी जीव की मृत्यु होने पर उस, उसकी जाति का अस्तित्व बना रहता है। अगर जनन नहीं हुआ रहे तो वो जैसे कि अगर मनुष्य का जनन नहीं हो रहा है तो उसका जो संतान होगी उसके बाद मनुष्य का जो हमारा मनुष्य का वंश है उसकी जाति जो खत्म हो जाएगी, मतलब उसके बाद फिर मनुष्य पैदा नहीं होगा। तो अगर जनन हुआ रहेगा तो वो मर जाता है, तो उसका जो बेटा रहता है, उसका संतान जो रहता है वो अगला काम करता है। इसलिए उसमें क्या होता है कि जाति का उसका लेवल बना रहता है अस्तित्व। इस तरीके से ये चीज़ें हो गई, ठीक है। अब इसके बाद और हम देखते हैं जनन के प्रकार। जो जनक जनन होता है वो कितने प्रकार का होता है। जनन जो होता है वो निम्न प्रकार का होता है। पहला तो होता है कायिक वर्धी जनन, दूसरा होता है अलैंगिक जनन और तीसरा होता है लैंगिक जनन। कायिक वर्धी जनन को हम इंग्लिश में बोलते हैं वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन और अलैंगिक जनन को हम बोलते हैं एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन एंड लैंगिक जनन को बोलते हैं सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। मतलब यहाँ पर हम समझने वाले हैं एक एक को। सबसे पहले कायिक जनन मतलब वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन। वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन मतलब कि हमारा जो पौधों में हमारा जो रिप्रोडक्शन होने चल रहा है कुछ इस तरीके से जो कि यहाँ पर है। जब किसी पौधों की जड़ तने पत्तियों के द्वारा किसी नए पौधे को जन्म दिया जाता है तो उसे हम कायिक जनन या वर्धी जनन कहते हैं। सीधे शब्दों में आप समझ गए होंगे बात को, तो कुछ इस तरीके का जनन होता है, ठीक है। सॉरी, यहाँ पर थोड़ा सा आ, दिक्कत हो गई थी, यहाँ पर आ गया, ठीक है, यहाँ पर दिक्कत हो गई थी, ओके। तो यहाँ पर देखिए बोला जा रहा है कि जब किसी भी पौधों में किसी भी प्रकार के जो पौधा होता है उसमें अगर उसमें अगर आपका उसके जड़ द्वारा, उसकी पत्ती द्वारा, उसके तने द्वारा अगर उसमें नए पौधे का जन्म हो रहा है तो वो हमारा कायिक जनन या वर्धी जनन होता है। एकदम इंपॉर्टेंट क्वेश्चन याद करके रखिएगा, आपको लिखने में काम आ जाएगा। मतलब समझ गए ना कि उसमें पत्तियों द्वारा हो गया, तने द्वारा हो जाए, जड़ द्वारा अगर वो नए पौधे का जन्म दे रहा है, नया पौधा बन रहा है, तो इसका मतलब वो कौन सा जनन हो रहा है, कायिक जनन, वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन हो रहा है। मतलब नए पौधों को आकार की या आनुवंशिकी रूप से अपने मातृ पौधों के एकदम समान होते हैं और इनके गुण अपने मातृ पौधों के एकदम समान होते हैं। मतलब अपने मातृ जो उसका पौधा होता है उसका मातृ जो संतान होती है उसके संतान में एकदम समान होते हैं, सेम वैसे ही होता है। मतलब आप कोई अमरूद का पौधा ले रहे हैं, अगर उसको आप उसके जड़ से या तने से अगर आप अमरूद बना रहे हैं तो अमरूद ही, ही तो होगा, उसमें कोई चेंजेज नहीं होगा।
तो इस तरीके से मातृ पौधे वो का वह भाग जो नया पौधा बनाता है उसे कायिक प्रवर्ध कहते हैं, जो जड़, तना, पत्ती इनमें से कोई भी हो सकता है। मतलब कायिक प्रवर्ध किसे बोलते हैं? अगर जड़ का यूज कर रहे हैं तो जड़ हमारा कायिक प्रवर्ध हो गया, तना यूज कर रहे हैं तो तना हमारा हो गया। जो भी हम पौधे का भाग मातृ के पौधे के रूप में यूज कर रहे हैं, जो भी उसका भाग, वही हमारा कायिक प्रवर्ध होगा। अब आ जाता है जाए कायिक जनन के प्रवाह, जो हमारा प्रकार कायिक जनन आखिर कितने प्रकार से किया जाता है। तो कायिक जनन जो होता है प्राकृतिक कायिक जनन और कृत्रिम कायिक जनन। एक प्राकृतिक होता है मतलब अपने आप से, और एक कृत्रिम होता है जो कि मनुष्य या करता है उसे, ठीक है। तो ये दो प्रकार के इसमें हमारे हो गए जनन। उसके बाद यहाँ पर है, अब एक एक कर देखते हैं कि प्राकृतिक जनन के बारे में चर्चा करते हैं। प्राकृतिक जनन क्या होता है? नेचुरल वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन, यानी प्राकृतिक कायिक जनन स्वतः स्वतः ही पौधों का रूपांतरित भाग या कायिक प्रवर्ध अंकुरित होकर नए पौधों का जन्म देता है, प्राकृतिक कायिक जनन होता है। इसमें क्या बोला जाए कि प्राकृतिक जो कायिक जनन होता है उसमें जो होता है स्वतः पौधों में रूपांतरित हो जाता है, मतलब उस पौधे में अपने आप से ही वो परिवर्तन हो जाता है और उस तरीके से अंकुरित हो जाता है। अंकुरित होने के बाद उसमें से कुछ तैयार हो जाता है एक नया पौधा, तो वो प्राकृतिक हो जाता है, मतलब उसमें कुछ भी मनुष्य नहीं करता, अपने आप सारी चीज़ें हो जाती है और नए पौधे का निर्माण हो जाता है। तो ये हमारा क्या हो जाता है, प्राकृतिक कायिक जनन। लेकिन इसका भी एक प्रकार होता है, मतलब एक दो प्रकार होते हैं, जैसे जड़ द्वारा। जड़ द्वारा जब कोई पौधा जड़ों द्वारा अपने समान ही नए पौधों को जन्म दे देता है तो उसे हम हम जड़ों द्वारा ही कायिक जनन कहते हैं। जड़ द्वारा अपने आप से हो जा रहा है, कोई भी कुछ नहीं कर रहा है तब हो जा रहा है, तो इसका मतलब वो कायिक जनन का आपका जड़ों द्वारा कायिक जनन होगा। किसके द्वारा? जड़ों द्वारा कायिक जनन होगा, ठीक है। तो जैसे कि हम इसके बारे में यहाँ पर देखते हैं, आप देखे होंगे जो आपका परवल होता है, परवल आप देखे होंगे जो सब्जियों के रूप में यूज होता है, तो उस परवल में देखते हैं ना, तो वो भी आपका क्या होता है, जड़ द्वारा वो तैयार हो जाता है। शकरकंद होता है, आप सुने होंगे, ठीक है। उसके बाद आप देखे होंगे सतावर देखे, ये सारे पौधे जो हैं आपका ये कायिक के हैं, वो भी जड़ द्वारा। यहाँ पर आप देख रहे हैं तनों द्वारा, क्या है, तनों द्वारा वायु कायिक जनन, जो काय आपका कायिक जनन होता है तनों से। तनों से कैसे होगा, मतलब पौधे के तने के द्वारा हमारा उसी के समान पौधे का उत्पन्न किया जाना तने द्वारा ही कायिक जनन कहलाता है। जैसे उसमें अदरक होगी, हल्दी होगा, आलू होगा, ये सभी क्या है, तने हैं, इनके तनों का यूज करेंगे और इससे हमारा पौधा तैयार हो जाएगा। इस तरीके से पौध पत्ती जो होती है, पत्ती जो होती है, पत्ती द्वारा तो होने वाला कायिक जनन अब हो गया, जड़ हो गया, तना हो गया, पत्ती हो गई। तो पत्ती द्वारा कैसे हो, जब किसी पौधों की पत्तियों के द्वारा अपने समान पौधे को उत्पन्न किया जाता है तो पत्ती द्वारा होने वाला कायिक जनन कहलाता है। इसमें आपका अजूबा में, बिगोनी पौधों में, इस तरीके से बहुत सारे पौधे होते हैं जो कि आपका पत्तियों द्वारा हो जाता है। तो ये था आपका यहाँ पर कायिक जनन का। अब उसके बाद कृत्रिम कायिक जनन आ गया। कृत्रिम कायिक जनन आ गया जो प्राकृतिक था, अब कृत्रिम आ गया। कृत्रिम जो होता है आपका कुछ इस तरीके से, कृत्रिम कायिक जनन में जिसको बोलते हैं आर्टिफिशियल वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन, जिसमें पौधों के कायिक जनन में मनुष्यों द्वारा विभिन्न तरीकों को अपनाया जाता है और इस प्रकार के कायिक जनन को मनुष्य द्वारा कराया जाता है, कायिक जनन कराता है। मतलब कृत्रिम कायिक जनन जो होता है मनुष्य उसको किसी न किसी विधि द्वारा करवाता है। तो ये हमारा जो कायिक जनन होता है वो हमारा कृत्रिम कायिक जनन कहलाता है। जैसे इसमें से आपका हो जाती है विधियाँ। सबसे पहले कलम लगाना, कलम लगाना ये आपका कृत्रिम कायिक जनन होता है। इस प्रक्रिया में पौधों के छोटी छोटी टहनियों को काट लिया जाता है और पौधे, परंतु इस बात का ध्यान रखना होता है कि इनकी कटी हुई टहनियों पर कंठस्थ कलिका होना अनिवार्य होता है, क्योंकि कंठस्थ कलिका से ही नए पौधों का निर्माण होता है और यह टहनी की टहनी ही कलम बनाती कहलाती है और इन कटे हुए टहनियों का मृदा में आधा रोप दिया जाता है, जिससे कुछ समय पश्चात नया पौधा विकसित होता है। कलम लगाना ही प्रक्रिया कई पौधों में की जा सकती है, जैसे गुलाब, गुड़हल, अमरूद। मतलब इसमें सीधी सीधी जो पौधा होता है उसमें की छोटी छोटी टहनियों को काट लेते हैं और काटने के बाद मतलब उसमें क्या होता है कि एक बात का ध्यान रखना होता है कि कटी हुई जो टहनी होती है उसकी कंठस्थ कालिका होना, मतलब जो हम डाल काटे उसमें थोड़ा बहुत कहीं जगह पर कहीं किसी जगह पर कंठस्थ कलिका हो, बस उस आप क्या कहिए उसको आप कहीं पर लगा दीजिए। तो इस तरीके से कटी हुई टहनियों से मृदा में आधा रोप दिया जाता है, बस उसके बाद वो पौधा तैयार हो जाता है। ये होता है कलम लगाना। क्या होता है ये? कलम लगाना इस तरीके से हो जाता है। इसके बाद हम और चलते हैं। कलम लगाना के बाद आ जाता है आपका रोपण। क्या आ जाता है? रोपण। रोपण में क्या होता है? रोपण में बोला जा रहा है कि उत्तम उच्च किस्म विकसित किया जा सकता है। इसमें एक ही जात की अच्छी किस्म वाले पौधे के कलम को दूसरे समान निम्न किस्म वाले पौधे के स्कंद लगा दिया जाता है। कलम की उच्च किस्म के पौधों को स्कंद निम्न किस्म के पौधों में की है। इन दोनों के पौधों की पट्टी के प्रकार जोड़ा जाता है। दोनों एक ही पौधे के रूप में विकसित होते हैं और इस प्रक्रिया को रोपण कहते हैं। लगभग चार से पाँच सप्ताह के बाद जोड़ वाले स्थान से उस पट्टी को हटा दिया जाता है और इस पत्ती में पौधों की जड़ें व स्कंद की होंगी, परंतु उसका मुख्य तना फल फूल आदि किस्म वाले पौधे कलम होंगे। यह विधि जो है आम, नींबू, सेब में अपनाया जाता है। मतलब इसमें जो होता है यहाँ पर आपका काट दिया जाता है और इस जगह पर पट्टी बांध दिया जाता है, बाद में पट्टी खोल दिया जाता है। यहाँ से आपका पौधा दूसरा वैरायटी, इधर से आपका दूसरा वैरायटी। ये होता है आपका रोपण। क्या होता है? रोपण। ठीक है। इसके बाद होता है खूंटी बांधना। खूंटी बांधना में क्या होता है? खूंटी बांधना में आपका देखिए इसमें यह होता है कि खूंटी बांधना में कि यह दाब लगाने की विधि का ही परिवर्तित रूप है। इस विधि का प्रयोग वृक्षों की अधिक ऊंचाई पर स्थित शाखाओं पर किया जाता है। यहाँ पर दाब विधि का प्रयोग नहीं हो पाता। इसमें वृक्ष की एक स्वस्थ शाखा के बीच चाकू द्वारा छाल हटा लिया जाता है, हटा दिया जाता है और कटे हुए भाग पर गीली मिट्टी लपेटकर मोटे कपड़े को टाट द्वारा बांध देते हैं। इस खूंटी गांध खूंटी कहते हैं। और कुछ दिनों के बाद पश्चात भाग स्थानिक जड़ें निकलने लगती हैं और पर्याप्त जड़ें निकलने की पर जड़ के पीछे से शाखा को काट कर अलग कर लिया जाता है और यह शाखा वृद्ध करके नया पौधा बनाता है, जैसे लीची, नींबू आदि। मतलब सेम जैसे उसको करते हैं इसमें भी होता है दाब लगाना में इस क्या की प्रयोग कर वृक्षों की अधिक ऊंचाई पर स्थित शाखाओं को पर किया जाता है और दाब विधि का प्रयोग है। इसमें वृक्ष की एक स्वस्थ शाखा को बीज चाकू काट कर छाल हटा देते हैं और कटे हुए भाग पर गीली मिट्टी लपेट कर मोटे कपड़े पर टाट बांध देते हैं। तो ये आपका तना यहाँ पर ऐसे रहता है, यहाँ पर आपका काट कर मतलब इसको छील दिया जाता है इसको और यहीं पर आपका पट्टी बांध दिया जाता है। ये होता है खूंटी बांधना। खूंटी बांधना इसको भी आप ध्यान दीजिएगा।
ठीक है, उसके बाद चलते हैं और यहाँ पर आप देख लीजिए सारी चीज़ें एक बार अगर आपको दिख रहा हो। ये है कलम लगाना। कलम लगाना मतलब आपका ये पौधा है, ये क्या है, पौधा है, और इस पौधे में यहाँ पर अनेक डालियाँ हैं, यहाँ पर अनेक डालियाँ हैं, ठीक है। तो इस डाली को अगर हम, इस डाली को अगर हम काट लेते हैं, इस डाली में से कोई एक डाली काट लेते हैं जिसको यहाँ पर हम रोप गाड़ देते हैं, तो एक बात ध्यान दीजिए, वहाँ पर आपका कंठस्थ कालिका, जहाँ से हम काटें वहाँ पर कंठस्थ कालिका उसमें हो, और वही कालिका वाला आपका वहाँ पेड़ों का रूप ले लेता है, उसको हम गाड़ देते हैं ज़मीन पर, मतलब उसको रोपित कर। यहाँ पर होता है दाब लगाना। दाब लगाने में क्या होता है, आपका जो पौधा रहता है उसके तने को ही वह उसको दबा दिया जाता है मिट्टी में। क्या, मिट्टी में उसको दबा दिया जाता है। यहाँ पर इसको मिट्टी में दबा दिया गया, अब यहाँ से इसमें जड़ें निकलने लगेंगी, बस धीरे धीरे ये पौधा तैयार हो जाएगा। रोपड़ जो है, रोपड़ यहाँ पर देख रहे होंगे, तो रोपड़ में जो होता है इसी कलम के तरीके से होता है, सेम वैसे आकार का उसको काट दिया जाए, दोनों आकार काटने के बाद इसमें आपका ये दूसरा, इसमें आपका दूसरा, इसको दोनों को जोड़ दिया तो ये रोपड़ का काम करने लगता है, ये भी काम कर जाता है। खूंटी बांधना जो होता है कि यहाँ पर आपकी निकली रहेगी, इस जगह पर आपको यहाँ पर पट्टी बांध दिया जाएगा और यहाँ पर बांधने के बाद यहाँ से जड़ें निकलने लगेंगी, तो ये खूंटी बांधना। तो ये अलैंगिक जनन इसके बाद आता है क्या, इसके बाद अलैंगिक जनन आ जाता है। तो अलैंगिक जनन में क्या कैसे होता है इसको देखिए। अलैंगिक जनन जिसको बोलते हैं एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन, जिसको अलैंगिक जनन कहते हैं। अलैंगिक जनन की क्रिया उत्पन्न संतान से एकदम अपने जनक के समान, अर्थात अपने जनक का क्लोन होती है, इसलिए अलैंगिक जनन को केवल जीव जनन भी कहते हैं। अलैंगिक जनन की विधियाँ जो होता है वो आपका द्विविखंडन, बीजाणु जनन, मुकुलन, कलिका, खंडीभवन, पुनरुद्भवन, इस तरीके से इतने आपका लैंगिक जनन में होता है। द्विखंडन को बाइनरी फिशन बोलते हैं, बीजाणु जनन को आपका स्पाइरलेशन बोलते हैं, और उसका मुकुलन को बडिंग, कलिका को आपका गिमलस, उसके बाद आपका खंडीभवन को फ्रेगमेंटेशन एंड पुनरुद्भवन को आपको रिजनरेशन बोलते हैं। इस तरीके से इन सारी विधियों का इसमें यूजेज होता है अलैंगिक जनन में। कहाँ पर? अलैंगिक जनन। और अलैंगिक जनन आखिर किसमें होता है, कैसे होता है, इसको हम समझने चलते हैं। <clears throat> देखिए अलैंगिक जनन यहाँ पर सबसे पहले द्विखंडन हो गया। क्या द्विखंडन? द्विखंडन जिसको बोलते हैं द्विभि मतलब द्विविभाजन, क्या बोलते हैं द्विविभाजन, इसको हम इंग्लिश में बोलते हैं बाइनरी फिशन। इसमें क्या होता है, इस विधि में प्रायः जो जनन के समय जनक का जो शरीर होता है दो बराबर भागों में समसूत्री विभाजन द्वारा बढ़कर दो नए संतत जीव उत्पन्न करना करता है। इस विभाजन को द्विविभाजन या लैंगिक जनन कहते हैं। द्विखंडन हो गया। जैसे यहाँ पर आपका कोई है अमीबा, क्या है अमीबा, आपका अमीबा ऐसे ऐसे कोई बना हुआ है, इस अमीबा में यहाँ पर केंद्रक है, कहीं पर केंद्रक है। अब यहाँ से टूटने लगे, यहाँ से टूटने कुछ इस तरीके से हो जाए, ठीक है, ये आपका ये भी टूटने लगे, ये आपका मतलब बीच का केंद्र भी टूटे, ये टूट करके लास्ट में ये इस तरीके से अलग अलग हो जाए, ये कुछ इस तरीके से प्रक्रिया हो जाए, तब हमारा क्या हो जाएगा, ये हमारा हो जाएगा द्विखंडन, दो भागों में विखंडित होगा, जिसमें अमीबा और यूग्लीना में होता है। बीजाणु जनन में क्या होता है, इस विधि में आपका जनन जो जीव होते हैं उस कोशिका में बाह्य भाग में कोष की पतली भित्ति आवरण युक्त संरचना निर्माण बीजाणु कहते हैं। इस बीजाणु द्वारा कुछ समय बाद जनक कोश के पौधे से अलग होकर विभिन्न स्थानों पर फैलकर नए जीव का निर्माण करते हैं। इसमें आपका जैसे क्लाइडोमोनास सवाल, इसमें क्या होता है आपका कुछ समय के बाद उसमें से कुछ बाह्य भाग से निकल करके आपका अलग संरचना बना जाता है और ये जनक कोशिका से वृद्धि पौधे से अलग हो जाएगा। ये हमारा बीजाणु जनन में होगा। इसका डिटेल अभी चित्र में आपके समझ में आ जाएगा। चलिए हम पहले चलते हैं अभी और जो है उसको भी समझाते हैं। ठीक, इसके बाद आपका आ जाता है यहाँ से बीजाणु जनन के बाद आपका आ जाता है मुकुलन। क्या आ जाता है? मुकुलन। मुकुलन में क्या होता है, इस प्रकार के विभाजन में ईस्ट में पाया जाता है और इस ईस्ट में कोशिका में बाह्य भाग के जनन के समय सूक्ष्म गोलाकार कई संरचनाएं बनती है, जिसे मुकुल कहते हैं। यही मुकुल ईस्ट से अलग होकर कुछ समय पश्चात अपने नए में, मतलब आपका ये यहाँ पर कोई है और इसमें थोड़ा सा बड होगा ऐसे, और इसके बाद ये और बड़ा होगा, इसके बाद और ये बड़ा होगा, ये अलग होगा, बाद में ये टूट करके कुछ इस तरीके से इस पौधे से अलग हो जाएगा। ठीक है, तो ये हमारा मुकुलन हो जाएगा। कलिका क्या होता है, जो आपका गिमलेस होता है, जब किसी पौधे में पत्ती या तनों के अग्रभाग में बहुकोशिकीय हरे रंग की गोलाकार संरचनाएं बनाती है तो उसे कलिका कहते हैं, और यही कलिका मातृ पौधों से अलग होकर अनुकूल समय आने पर नए पौधे के रूप में बदल जाता है। तो ये हमारा हो जाता है कलिका। ठीक है, जिसे हम फ्लोरिनिया पौधे में देखते हैं। खंडी भवन क्या बोलता है, इस विधि में बहुकोशिकीय जनक होते हैं। जंतु का शरीर दो या अधिक खंडों में टूट जाता है और बहुत प्रत्येक खंड अनुकूल समय आने पर एक नए पौधों में जीव में बदल जाता है। इसमें आपका शरीर दो खंडों में टूट
कि आपको इस बीच से संतान अपने आनुवंशिक आकार की जनक के समान होती है। मतलब जो आपका जनक होता है, आपके माता पिता जो जैसे होता है, उस तरीके से इसमें जीव जो होते हैं अलग ही जन्म उसी तरीके से संतान होती है जैसे उसके पूर्वज होता है। और उसी तरीके के गुणसूत्र भी होते हैं। संतान में जो गुणसूत्र होंगे ना, सेम जनक के जैसे ही उसमें गुणसूत्र भी, उनकी संख्या भी होगी। मतलब उसके जनक में अगर अड़तीस गुणसूत्र है तो अड़तीस गुणसूत्र होने, मतलब जितने गुणसूत्रों की संख्या भी समान होगी। इसके साथ साथ केवल एक ही जीव की आवश्यकता होती है, एक बात इसमें और इसमें एक ही जीव होंगे। मतलब आपका एक जीव यहाँ पर अगर ना रहे, इधर आपका कोई मादा है तो इसमें ऐसे प्रोसेस होने के बाद यहाँ पर युग्मज बनेगा, ये एक क्रिया जो होगी निषेचन होगी, फर्टिलाइजेशन होगी, इसके बाद युग्मज बनेगा तो यहाँ पर आपका जीव बनेगा। लेकिन इसमें कोई भी प्रोसेस नहीं, इसमें एक ही प्रकार का जीव होगा, हमें दो प्रकार के जीवों की जरूरत नहीं होगी, अलग अलग दो अंग के नहीं होंगे जीव। ठीक है, और इसमें जो है हमारा निषेचन नहीं होगा, ये निषेचन वाली प्रक्रिया नहीं होती है और युग्मनज जनन नहीं होगा। तो ये सारी चीजें इसमें नहीं होती। अलैंगिक जनन के यही लाभ है कि इसमें हमें दो जीवों की जरूरत नहीं पड़े, दो प्रकार के, इसमें दो प्रकार के जनन वाले जीव नहीं होंगे और उस प्रकार के निषेचन नहीं होगा, उस प्रकार के युग्म जनन नहीं होगा और गुणसूत्रों की संख्या सारी चीजें वो समान होगी। तो ये सारी चीजें। अलैंगिक जनन की हानियां भी कुछ हैं। कुछ हानियां क्या होती हैं? हानियां ये हैं कि इसमें जो नई प्रजाति होगी उसका विकास नहीं होता, नई प्रजाति के विकास नहीं, जो प्रजाति आपकी तैयार होगी, उसका जो बच्चा तैयार होगा, जो आपका वंश बनेगा, वो भी आपकी तरह होगा। मतलब जैसे पता, अगर आप वहां पर देखेंगे कोई बेल का पौधा है ना, तो बेल ही बनेगा, उसमें कोई और चेंजेस होने वाले नहीं है।
अलैंगिक जनन की ये हानियां हैं। अर्धसूत्री विभाजन नहीं होता, इसमें अर्धसूत्री विभाजन भी नहीं होता है। और उसके बाद संतान किसी नए गुण का वाला विकास नहीं होता, जो संतान आपका उसमें कोई नए गुण का कोई विकास ही नहीं होता, सेम वैसे रहता है, जैसे वो वैसे वो भी रहेगा। और भी इस विधि द्वारा संतान दुर्बल होती है, संतान जो होगी इससे दुर्बल ही होंगी, ये नहीं कि बहुत ही हष्ट पुष्ट होंगी। आप बात को समझिएगा, उससे ही कम ही रहेंगी, दुर्बल ही रहेंगी। अब लैंगिक जनन आ गया जो लिंगी जनन होता है, इसको अच्छे तरीके से समझिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। यहाँ पर लैंगिक जनन तो ये है। लैंगिक जनन में क्या है, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन वह जनन जिसमें संतान उत्पन्न करने के दो विपरीत जनक होते हैं, नर और मादा होते हैं। अब वो प्रोसेस आ गया जो अगर यहाँ पर आपका एक नर होगा, यहाँ पर आपका एक मादा होगा, ये आपका नर हो गया, ये आपका मादा हो गया, ठीक है, नर और मादा इसमें हो गए। अब इनमें क्या बोला जा रहा है कि इसमें हम लिंगी या लैंगिक जनन इसको कहते हैं, जिसमें नर और मादा होकर के दोनों का जनन क्रिया हो, वो जनन जो होता है वो लैंगिक जनन होता है। लैंगिक जनन में हमारा जो बोला जा रहा है ये हमारा हो जाएगा लैंगिक जनन। क्या हो जाएगा हमारा लैंगिक जनन। लैंगिक जनन में जो प्रक्रिया होगी लैंगिक अंगों में, जैसे कि आपका नर में वृषण होगा और मादा में अंडाशय होगा, तो इस तरीके से दो उसमें जनन होंगे और दोनों में कुछ प्रकार के उसमें जनन अंग होंगे। और आवश्यकता होती है एक जटिल प्रक्रिया की। इसमें जो प्रक्रिया होगी वो जटिल प्रक्रिया होगी, उसके बाद ही उच्च श्रेणी के जीवों में पाया जाता है ये, उसके बाद ही हमारा जनन के बाद ही संतान की उत्पत्ति होती है। तो ये प्रोसेस थोड़ा आपका जटिल प्रक्रिया है। इसमें जो है आपका आगे चलते हैं, लैंगिक जनन में होने वाली घटनाएं, क्या क्या घटनाएं इसमें होती है, घटनाएं इसमें क्या होती हैं, जो कि आपका सबसे पहले निषेचन, आपका प्री फर्टिलाइजेशन इवेंट होगा, ठीक है, पूर्व घटना निषेचन की, उसके बाद निषेचन होगा, फर्टिलाइजेशन होगा, उसके बाद निषेचन के बाद की घटनाएं पोस्ट फर्टिलाइजेशन इवेंट होगा। मतलब आप समझ सकते हैं, एक आप ह्यूमन को देखेंगे तो आपका प्री फर्टिलाइजेशन होगा। प्री फर्टिलाइजेशन मतलब समझ सकते हैं कि आपका जो शुक्राणु है, जो अंडाणु है, दोनों का आपका एक क्रिया होगी, ये हमारा प्री फर्टिलाइजेशन। इस शुक्राणु और अंडाणु को बनने में, इसको, इसका जो गमन करने में, इसकी जो प्रक्रिया होने में हमारा प्री फर्टिलाइजेशन होगा। और ये जो हमारा क्रॉस हो जाएगा, यहाँ पर ये दोनों एक दूसरे को क्रॉस करेंगे तो हमारा फर्टिलाइजेशन होगा। इस क्रिया के बाद जो निषेचन होने के बाद जो इसमें हमारा बच्चा तैयार होगा, अंडा तैयार होगा, जो भी मतलब हमारा बनेगा, इसके बाद ना वो हमारा पोस्ट फर्टिलाइजेशन इवेंट में आएगी, मतलब बनने लगेगा। ये सारी चीजें हमारी लैंगिक जनन में होगा। उसके बाद निषेचन पूर्व घटना होती है। निषेचन के पूर्व वाली जो घटना है वो इस तरीके से लैंगिक जनन के नर मादा युग्मों को मिलने से होने वाली जो धन घटनाएं होती हैं, निषेचन पूर्व से होने वाली घटनाएं कहते हैं। इस प्रकार की घटनाएं जो युग्मक जनन यानी गैमेटोजेनेसिस, युग्मक स्थानांतरण गैमेट ट्रांसफर, इस तरह गैमेट जो होता है वो ट्रांसफर होता है और आपका इस तरीके से होता है। चलिए अभी आगे बढ़ते हैं तभी पर समझ में आ जाएगा। यहाँ पर देखते हैं तो इसमें देखते हैं तो।
लैंगिक जनन जो है नर और मादा युग्मक मिलने से, ये तो बता दिए यहाँ पर। युग्मक जनन गैमेटोजेनेसिस, युग्मक जनन की प्रक्रिया में नर जननांग नर युग्मक निर्माण करते हैं और मादा जननांग मादा युग्मक निर्माण करते हैं और युग्मक सदैव अगुणित होते हैं और इसका निर्माण जनन कोशिकाओं में अर्धसूत्री विभाजन फलस्वरूप होता है। युग्मक प्राय जनन कोशिकाओं में इसके संयोजन है। मतलब इसमें जो होता है एक जो नर जननांग होते हैं नर का वो आपका नर युग्मक निर्माण करता है और जो मादा जननांग होते हैं मादा जो होती है वो मादा युग्मक का निर्माण करते हैं और दोनों जो युग्मक जो होते हैं सदैव अगुणित होते हैं और इनका निर्माण जनन कोशिकाओं में अर्धसूत्री विभाजन के फलस्वरूप होता है। ये चीज जरूर याद करिएगा। युग्मन स्थानांतरण जो होता है ये कैसे होता है, युग्मन स्थानांतरण देखते हैं तो इसमें होता है युग्मन निर्माण के पश्चात नर युग्मक मादा युग्मक एक दूसरे के समीप आ जाते हैं और युग्मक जो स्थानांतरण कहते हैं। मतलब जो हमारा नर युग्मक यहाँ मादा युग्मक की तरफ गया और मादा युग्मक से मिला यहाँ दोनों, तो ये दोनों एक दूसरे का स्थानांतरण का क्रिया हुई। और जंतु और पौधों में अलग अलग होता है। जंतु जैसे जंतुओं में युग्मनज स्थानांतरण प्रजनन मार्ग योनि मार्ग से फैलोपियन नालिका के रास्ते मादा युग्मनज के पास स्थानांतरित होती है, जबकि पौधों में यह क्रिया जल कीट वायु द्वारा मतलब आप दोनों में अगर समझना चाहते हैं तो ये आप समझ सकते हैं कि आपका नर युग्मक जो होता है आपका नर युग्मक सॉरी आपका पौधों में जो होता है आपका पुष्प पौधे जो पुष्प के द्वारा इसमें से दूसरे पौधे पुष्प में जाता है तो ये आपका कीटों द्वारा जल द्वारा वायु द्वारा जाता है। लेकिन आपका जो आपके जीव में होता है जंतु में तो ये आपका नर और मादा के दोनों युग्मनज एक दूसरे के के संपर्क में आने के बाद होता है। ये चीजें आप समझ सकते हैं। इसके बाद चलते हैं हम और डिटेल देखते हैं, इसका पूरा सिलेबस हमें पूरा देखना है चैप्टर की इसमें क्या क्या चीजें हैं। निषेचन, निषेचन फर्टिलाइजेशन कब होता है, फर्टिलाइजेशन निषेचन प्रक्रिया में क्या होता है, नर युग्मक जो होता है आपका, जब नर युग्मक होता है मादा युग्मक एक दूसरे के संलयित होते हैं और युग्मक संलयन कहलाता है। इस पश्चात द्विगुणित होते हैं, युग्मनज निर्माण होता है, इस प्रक्रिया को निषेचन कहते हैं। मतलब जो हमारा नर मादा के दोनों की युग्मनज आपस में संलयित हो जाते हैं और यही युग्मनज संलयित होने की क्रिया संलयन कहलाती है और यही जो द्विगुणित युग्मनज बनता है और इसकी प्रक्रिया जो होती है वही निषेचन कहलाती है। निषेचन के बाद होने वाली घटना जो होती है, इसके बाद वाली घटना क्या होती है, ये आपका क्या होता है, नर युग्मक और मादा युग्मक दोनों संलयन के बाद युग्मनज टू एन बनाते हैं और टू एन निर्माण करते हैं, युग्मनज वृद्धि करके भ्रूण बनाते हैं और भ्रूण विकसित होकर के आपका नए जीव का निर्माण करता है। यानी नर युग्मक plus मादा युग्मक, नर युग्मक और मादा युग्मक दोनों मिले, दोनों मिलने के बाद निषेचन हुआ, निषेचन के बाद युग्मनज टू एन बना, टू एन के बाद आपका भ्रूण बना, भ्रूण के बाद आपका नया जीव बना। बात समझ सकते हैं, सीधे सीधे शब्दों में यही आपका था। उसके बाद भ्रूण, भ्रूण का विकास होता है, भ्रूण का विकास कुछ इस तरीके से होता जाता है, आपका अंगों में आपका निर्माण होता है, तमाम चीजें जिसको यहाँ पर आपका समझ सकते हैं, पढ़ सकते हैं, थोड़ा सा है यहाँ पर। युग्मनज के बाद आपका टू एन भ्रूण का विकास होता है जिसे भ्रूण कहते हैं। उसके बाद अगर आप देखते हैं तो।
बार बार समसूत्री विभाजन करके नई कई कोशिकाएं बनाती हैं और फिर यही कोशिकाएं ऊतक बनाती हैं और यही ऊतक मिलकर के अंगों का निर्माण करते हैं और यही अंग मिलकर अंगतंत्र का निर्माण करते हैं और यही अंगतंत्र नए जीव का निर्माण करते हैं। ठीक है, इस तरीके प्रोसेस होता है, पूरी तरीके से समझिएगा। समसूत्री विभाजन करके पहले कोशिका, पहले कोशिका बनेगी, कोशिका के बाद हमारा ऊतक बनेगा, ऊतक के बाद हमारा अंग बनेगा और अंग के बाद आपका अंग तंत्र बनेगा। इस तरीके से नए जीव का निर्माण होगा। ये हमारा था आपका आज का चैप्टर और फुल आपका इसका जो भी स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, इसका पीडीएफ हम बनाएंगे तो दे देंगे। पहले पीडीएफ हमको कन्वर्ट करना पड़ेगा क्योंकि ये आप पूरा का पूरा क्रेडिट हमारे सेल्फ study की ज़्यादा है। इस तरीके के इनके जो भी पीडीएफ है इनको हम आपको डिटेल समझा देंगे, आप इस तरीके की चीज़ें तैयार कर लीजिएगा। तो वीडियो कैसा लगा, अच्छा लगा हो तो ज़रूर आप अपने दोस्तों में शेयर करिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। और आप किस पर टॉपिक चाहिए उसकी हम ऐसी ही वीडियो, शॉर्ट वीडियो दें ताकि आपका पूरा चैप्टर कंप्लीट हो जाए। क्या क्या पढ़ना है, बस इतना ही पढ़ना है, आप दे सकेंगे सारे प्रश्नों का आंसर आराम से। ठीक है, मेरे सेकंड चैनल को आप डिस्क्रिप्शन में चेक कर लीजिएगा, मास्टर जी मोबाइल टेक चैनल का नाम है, मोबाइल कंप्यूटर टेक्नोलॉजी, कुछ अर्निंग से रिलेटेड वीडियोज बनाते रहते हैं। और उसके साथ ही साथ फेसबुक चैनल को भी, फेसबुक पेज को भी सपोर्ट करिए, नीचे डिस्क्रिप्शन में सारी लिंकें मिल जाएंगी। ठीक है, चलिए।